नमस्कार दोस्तों, Uma's Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज मैं और एक नई रेसिपी लेके आप लोगों के सामने आ गई हूँ। आज मैं जो रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ हम बना सकते हैं। आज मैं आप लोगों के साथ व्रत की एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, सामाकिया की पुलाव, जिसे हम लोग आम दिनों में भी यूज़ कर सकते हैं, ब्रेकफास्ट में, लंच में और डिनर में। ये बहुत ही हल्का होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मेरी ये रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए बनाने के लिए जो सामग्री मैंने लिया है एक बार उसे देख लेते हैं। बहुत ही कम सामग्री है, ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। जीरा है, तेज़पत्ता, लाल मिर्च, इसके साथ मैं इलायची, लौंग और दालचीनी की भी तड़का लगाऊंगी। सामकिया है, हरी मिर्च है, सेंधा नमक है, kaju kismis, चीनी और घी। आप लोग इसमें अगर फूल गोभी, मटर भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए पहले मैं kaju को 1 चम्मच घी डाल के हल्का गोल्डन होने तक इसको थोड़ा सा भून लूँगी। देखिए ये हल्का गोल्डन हो चुका है, इसको निकाल लेंगे। इसको अगर kaju को ऐसे घी में फ्राई करके डालते हैं तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। कच्चा मत डालिए, इसको थोड़ा सा फ्राई करके ही डालिए। इसके बाद मैं उसी कढ़ाई में 2 चम्मच घी डाल दूँगी। कढ़ाई अभी बहुत ही गर्म है तो उसी में ही मैंने 2 चम्मच घी डाल दिया है। आप लोग तेल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन घी में ही बहुत अच्छा लगता है। उसके साथ इसमें अभी तड़का लगाना शुरू कर दिया। देखिए यहाँ पे मैं tejpatta, लाल मिर्च और जो दालचीनी, लौंग और इलायची है उसको भी तड़का लगा दिया है। इसमें हाफ चम्मच जीरा भी डाल दिया है। देखिए सारी चीज़ों को 2 से 3 मिनट ऐसे ही भूनूंगी। देखिए सारे मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं, तड़का के मसाले। अभी इसमें मैं ग्रीन चिली ऐड कर दूंगी। यहाँ पे 2 ग्रीन चिली मैंने यूज़ किया है। तीखा आप लोग के हिसाब से डालना, क्योंकि बाद में मैं इसमें और मिर्च नहीं डालूंगी। तो इसमें आप लोग कुटी हुई काली मिर्च भी डाल सकते हैं। सामकिया को धो के उसका पानी निकाल के रखा था, उसको भी डाल दिया है। अभी यहीं पे मेन काम है, हम लोग सामकिया को जितनी अच्छी तरह से फ्राई करेंगे, जितना अच्छा रोस्ट करेंगे, उसी हिसाब से पुलाव हमारा बहुत ही झुरझुरा सा होगा। देखिए अभी गैस का फ्लेम हाई ही रखना है और सामकिया को अच्छी तरह से चला के इसको 5 से 6 मिनट इस तरह से ऐसे ही भूनना है। जितनी अच्छी तरह से हम लोग इसको भूनेंगे उतनी अच्छी पुलाव हमारा बहुत ही अच्छा बनेगा। इस तरह से इसको भूनते जाना है। ये थोड़ा चिपक जाता है, लेकिन इसको गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है। इस तरह से इसको भूनते जाएंगे थोड़ा झुरझुरा होने तक। जैसे भुनेंगे उतनी अच्छी पुलाव होगा। देखिए इस तरह से चलाते जाएंगे, कितना झुरझुरा हो गया है। देखिए इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो चुका है। इस तरह से इसको चलाते जाएंगे। देखिए ये भून चुका है। देखिए प्रॉपर। अभी यहाँ पे मैंने 1 कप सामाकिया यूज़ किया है, उसके हिसाब से मैं 2 कप पानी यूज़ कर रही हूँ। प्रॉपर मेज़रमेंट से आप लोग बनाएंगे तो जो पुलाव बनेगा वो बहुत ही अच्छा बनेगा। देखिए यहाँ पे 2 कप मैंने पानी डाल दिया है। अभी अच्छी तरह से इसको मिला देंगे।
अभी गैस का फ्लेम स्लो कर देना है क्योंकि इसी पानी से हम लोगों को पकाना है। अभी नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे। व्रत के लिए मैं सेंधा नमक यूज़ किया है और आप लोग नॉर्मल नमक भी ऐसे दिनों में बना रहे हैं तो नॉर्मल नमक भी यूज़ करें। थोड़ा सा चीनी भी डाल दिया है, इससे इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए अभी जो काजू फ्राई करके रखा है वो भी ऐड कर दिया है मैंने। उसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ किशमिश को भी धो के डाल दिया है। अगर आप लोग पसंद नहीं करते हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं। इसको ढक के अभी 8 से 10 मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पे पकने देंगे। देखिए हो चुका है 10 मिनट। देखिए होने के बाद आप एक बार देखिए कितना झुरझुरा सा बना है। आप लोग अगर काजू किशमिश नहीं पसंद करते इसके बदले में मूंगफली भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगता है। मैंने पहले मूंगफली डाल के बना चुकी हूँ, मेरी वीडियो मेरी चैनल पे है, आप लोग प्लीज़ जाके देखना। देखिए मैं एक बार चेक करके बताती हूँ। देखिए पूरा प्रॉपर कुक हो चुका है। अभी गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखना है। देखिए इसको अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे, सारे चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अभी गैस का फ्लेम ऑफ करके इसको 2 मिनट ऐसे ही ढक के छोड़ देंगे। देखिए 2 मिनट हो जाए, कितना अच्छा बना है, कलर भी बहुत अच्छा है और देखिए पूरा झुरझुरा सा बना है। चलिए इसको सर्व कर देते हैं।